नमस्कार वेलकम टू माई चैनल मुक्ता होम साइंस क्लाफिफ आज फर्स यूनिट का थर्ड टॉपिक है क्वालिटी एवलुशन ओफ फूड सब्जेक्टिव इसके दो टाइप्स होते हैं दो तरह से हम इसका इवल्यूट कर सकते हैं मुल्यांकन कर सकते हैं फूड की क्वालिटी कि इसकी गुडवत्ता का मुल्यांकन दो तरीके से कर सकते हैं एक तो सब्जेक्टिव दूसरा अब्जेक्टिव तो आज हम सब्जेक्टिव का देख लेंगे सेंसरी इवलुशन भी से बोलते हैं सेंस के थ्रू किस तरह से हम भोजन को चेक करते हैं जा शमता तक लोगों द्वारा ग्रहन किया जाने योग यह है इसकी जाच समवेदी तंत्र द्वारा किया जाता है sensory evolution कहलाता है ठीक है तो यानि food की quality चेक करने के लिए हमें sense द्वारा जिसमें हमारा मुध्वारा भूजन क्रहन करते हैं जैसे यह है मुध्वारा भूजन क्रहन करने पर भूजन के साथ टेस्ट का पता चलना आगों से भूज्ची पदार्थों का रंग बनावट को देख कर उनकी गुडवत्ता का अनुमार लगाना तो वो हमारा sense के थ्रू होत की जाती है तो यह sensory evolution है इसको subjective ही कहते है that means अब एक example ले लेते हैं जैसे यह ग्लास है ठीक है इसमें चीनी की मात्रा का देखना है कि हांसमें कौन सा flavor आ रहा है ठीक है sense के थ्रू देखना है कि इसमें नमक है चीनी है या फिर कौन सा तत्व मिला हुआ है ठीक है यह ग्लास में पानी है और गोल है जिसमें कुछ मात्रा में बिल्कुल नाम मात्र के मात्रा में चीनी का पड़ा हुआ है नमक का पड़ा हुआ है यह सो इसमें चेक करना है चिप चेक करेंगे तब ग्याद करेंगे कि हां इसमें क्या है और कितन भोजी की गुडवत्ता में उसको मुल्यंकित करने के लिए फिर सेंसरी एवलुशन में ये जो डेफिनिशन दी है जो भोजी की उत्पात की जाच जो भी भोजन की प्रोड़क्ट की जाच मानों के समवीधी अंगों के दोरा समवीधी अंग कौन से हो जाते हैं आख ठीक है देख करकी भी हम उसको जे चेक कर सकते हैं कि हाँ क्या हो सकता है कलर देख करकी कि हाँ क्या है रख करकी टेस्ट से भी पता चल सकता है बनावट भी देख करकी तो इससे हम सेंस के थरू पता लगा सकते हैं कि हाँ ये सेंसरी एवलुशन है यानि सबजेक्टिव के थरू ठ भोज्य के उत्पादक की जाच मानों के सम्विधी अंगों के द्वारा ग्यात की जाती है तो यह sensory evolution है इसको subjective ही कहते हैं प्रतिक समय भोजन को ग्रहन करने के बाद यह निसकर्ष निकाला जाता है कि यह भोज्य पदार्थ कैसा बना है अब जैसे यह ग्लास में घूल बना कोई चीनी का है नमक पड़ा हुआ है किसी में नीबू पड़ा हुआ है तो इसको हम चेक करेंगे तब यह ग्याद करेंगी कि हाँ यह पदार्थ इसमें कौन सा वो मिला हुआ है तो यह सब जेखिंगे और कुछ product ऐसे हैं उसमें यह देखिँगे कि हहाँ इसका taste कैसा है य अच्छा है या नहीं इसका भी पता लगाएं कुछ चीज़ ऐसी होती है देखने में अच्छी होती है तो वो उसे पता लगाए जा सकता है अनुमान लगाए जा सकता है कि हाँ यह खाने में भी अच्छी होगी उसी तरह से दूसरा बोजन है बोजे पदार्थ जो की देखने में आकरशक नहीं है, कलर अच्छा नहीं है, जैसे जैम है, जैम में, जैम का कलर धुनला है, तो उसे पता लगा जा सकता है, यह जैम अच्छा नहीं है, यह यह खराब हो चुका है, तो यह हमारा होता है, सेंसरी इवलुशन, जियो भोज्जी के उत्पाद की जाच मानों की स द्वारा सम्वेदी अंग द्वारा याद की जाती है यह sensory evolution है इसको subjective ही कहते हैं प्रतिक समय भोजन को grant करने के लिए बात यह conclusion निकाला जाता है कि यह फूचिपदार्थ कैसा है बोजिपदार्थ की सम्वेदी गुर्वत्ता जो की विभिन सम्वेदो द्वारा महसूस की जाती है कि इसकी quality को देखने के लिए अनेक अनेक जैसे हम देख करके भी टेस्ट करके भी ठीक है उसकी सुगन से भी पता लगा सकते हैं तो यह इससे क्या होता है बोजन की जिन आजमँ करने में कि हाई ये मेरे लिए best है और उसे हम ग्रहण कर सकते हैं भोजिन को ग्रहण करने से पहले भोजन में उपस्ते टेफ्ट भोजं को की दिखावट एवं MOUTS FEEL तय करते हैं थी कहciesा है पहले जब ग्रहण को पहले हम देखेंगे कहां यह कैसा है या कर सक् बोजन की गड़वतां का पता समवेदी भागों दौरह आसानी पूर्वक लगाया जा सकता है। जैसी भोजन जैसे ही मूं में पहुषता है बोजन की सुनरचना यानी जो टैक्ष्यर है, सांधरता हैे और उसका टेस्ट का पता लगाया जा सकता है। यदि कोई भोजन देख किसी भूजन की बनावत रंग इत्यादी उचित नहीं होते हैं तो उसको लोग कम पसंद करते हैं समवेदी अंगो द्वारा भोज पदार्थों की बनावत रंग स्वाद सुगंद इत्यादी की जाज करकी गुडवत्ता का निर्धारण किया जाता है फिर आता है sensory characteristics of food अब इसको किस तरह से हम चेक कर सकते हैं अपेरेंस देखकर भोज पदार्थों द्वारा या निर्धारित की जाती है कि भोजन दिखने में कैसा है जब अंड़ा खाने के लिए बनाया जाता है अगर वा दिखने में सुखी सतय वाला है तो लोग उसे खाना पसंद नहीं करेंगे क्योंकि सुखा अंड़ा उनको देखने में अच्छा नहीं लगेगा जिसकी वज़े से उनका मन उसको ग्रहन करने में नहीं लगेगा तो उससे ये पता लगाए जा सकता है कि हाँ वो खाने में भी अच्छी नहीं होगी अर्थात इस पस्ट रूप से कहा जाए तो आँखों द्वारा ये देखकर पता लगाया जा सकता है कि बोजन दिखने में आकरशक है या नहीं इसके आधार पर उसकी गुडवत्ता का नमान लगाया जाता है इसके साथ ही बोजन की भीतरी दिखावट का भी मुल्यांगकन किया जाता है जैसे ग्रेवी सबजी बनी है उसके ग्रेवी चेक करते हैं तो ये देखते हैं सारे जो वो चीजे हैं समगरी वो मिली है या नहीं अच्छी तरह से घुल गई है तो हाँ ये अच्छी है देखने में जो अच्छी है यानि खाने में भी अच्छी होगी और भोज्य पदार्थों में किसी प्रकार के संक्रमर जैसे क्यूड़े लगना या किसी तरह के सफोंद इसको भी देख करके पता लगाया जा सकते कि यह ग्रहन करने योग्य नहीं है फिर कलर सी कैसे सेंसरी एवलुशन करेंगे रंग सी भोज्य पदार्थ आकरशक दिखता है और आनंद की अनभूती होती है रंग द्वारा भोज्य पदार्थ की गुडवत्ता की पहचान की भी जाच की जा सकती है जैसे फलों इत्यादी की पकने वक अच्चे अवस्था में रंग अलग होता है रंग द्वारा ये पता किया जा सकता है कि फल पक गया है या नहीं इसी तरह कौफी या चाय को रंग द्वारा पहचाना जा सकता है रोटी या ब्रेट जल जाने की अवस्था में बहुत ब्राउन रंग की हो जाती है और उपयोग करता उसे ग्रहन करने के एक शुक नहीं रहती जैम तैयार करने पर यदि रंग कुछ धुन्दला हो तो उसको आकरशक बनाने के लिए उसमें अलग सी आवश्यक्ता अनुसार रंग मिलाकर उसे आकरशक बनाई जा सकता है जैसे बितायता है कि जैम है उसका कलर डाउन है धुन्दला सा है तो इससे ये पता चलता है कि हाँ ये खराब है अच्छा नहीं है तो ऊसके लिए क्या करते हैं अच्छा बनाने के लिए उसमें अवश्यकता अनुसार दूसरा कलर एड़ करते हैं और उचित रंग का जैम तगयार करते हैं दूसर तीसरा आजाता है फ्लिवर फ्लिवर के त्युन टाइपस होते हैं पहला है order, taste, mouthfeel, order क्या होता है, गंध होता है, taste, स्वाध है, और mouthfeel मुख द्वारा अनुभव करते हैं, feel करते हैं, पहला आता है order, गंध, गंध से कैसी बलूट करेंगी भूजन को, तो किसी भी भूज़ पदार्थ में अपनी एक विशिष्ट महक होती है, जो कि भूजन से वास्पित होकर नाग तक पहुचती है, नाग में उपस्तित रिसेप्टर भूज़ पदार्थ की सुगंद को महसूस करती है, और मस्तिस को इंडिकेट करती है, वहां तक पहुचाती है, जिससे व्यक्ति उस भूज़ पदार्थ की विशें में ये conclusion निकालत है कि ये भूज़ पदार्थ की गुडवत्ता की चांच करने की एक समवेदी गुण है, लेकिन ये भूज़ पदार्थ को पकाय जाने वाले टेंपरेचर पर नेभ़ करता है, क्योंकि ठंडी टेंपरेचर पर वास्पिकर नहीं हो पाता है, और हमें कंध फील नहीं हो पात जाते हैं अब जीव में भी अलग-अलग पायफी हमाही करफा लग कान्भा होता है जिससे इमें प्रभर कान्भा होता है मीठे कान्भा हो उता है फब already जीव दोडे कान्भा होता है तो यह सवारी चीजित पता मौन मईुपस्तित जीव में पायाने वाली स्वाद Dob abra ग्रंतियों द्वारा चलता है जब बोज पदार्त मुख में जाता है तब स्वाद ग्रंतियों द्वारा व्यक्ति को भोचन का स्वाद मीठा या नमकीन खटा करवे का पता चलता है जीव में आगे की तरफ नोक पर उपस्तित स्वाद ग्रंतियों में कड़वेपन का पता चलता है अलग-अलग व्यक्तियों में विभिन स्वादों के लिए समवेदन शीलता भिन भिन होती है ठीक है सभी में अलग-अलग टाइप्स की टेस्ट आते हैं किसी को कुछ अच्छा लगता है तो किसी को कुछ mouth feel भोज़न खाने पर वी मुख में कैसा प्रतित होरा है इसका mouth से लगाया जाता है इस विदी से भी भोज पदार्थ की गुड़वत्ता की जाच की जाती है कि हाँ आप माउट फिल करते हैं भोजन को रखा उसी पता चलता है टेक्शर कैसा है ठीक इसकी सांड़ता कैसी है मूमे रखते ही ठीक है इस स्वेधी से भी भोजे पदार्थ की गुरवत्ता की जाच की जाती है मुक में जब भोजन आता है तो मूमें उसका टेक्शर उसकी स क्रिस्पी टाइप होता है वह फिल होता है लेकिन अगर इसको खुले में छोड़ दिया जाए उसके बाद उसको खाया जाए तो उसका टेक्शर मुक में लेने पर मुलायम फिल होता है जिससे यह कंक्लूजन निकलता है कि खराब हो गया बिस्किट खराब हो गया या नम हो प्रकार पदार्थों की सांदरता का भी माउट विल से पता लगाया जा सकता है। सूप बनाने के लिए उसमें कितनी सांदरता लेनी चाहिए। उसकी चांच सूप को टेस्ट करके की जा सकती है। इससे उसके पतलेपन या गाड़ेपन का भी पता लगाया जा सकता है को नमाना आजाता है Conducting Sensory Test ये नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे अभी के लिए इतना ही प्लीज सब्सक्राइब मैं वीडियो लाइक और शेर इतना ही थैंक यू